नमस्कार दोस्तों। दोस्तों हम देख रहे थे शिक्षा मनोविज्ञान के अंदर टॉपिक अनुसार प्रश्न उत्तर। दोस्तों आज का जो हमारा शिक्षा मनोविज्ञान का टॉपिक रहेगा वो रहेगा शारीरिक और मानसिक विकास। दोस्तों बाल विकास का टॉपिक है और शारीरिक और मानसिक विकास के जो भी आज तक के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जामों में पूछे गए हैं वो इस वीडियो के माध्यम से आपके सामने में रखने का प्रयास करूंगा दोस्तों। तो आप अंत तक मेरे साथ ये वीडियो देखिए और जो नए साथी आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर सभी साथी जरूर कर दें। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चनों की ओर। सबसे पहले हम देखेंगे शारीरिक विकास के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों वो क्वेश्चन। चलते हैं मित्रों, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है शारीरिक विकास का। शारीरिक विकास के पक्ष में शामिल है, जो शारीरिक विकास होता है इसके पक्ष में शामिल है स्नायुमंडल, तंत्रिका तंत्र, अंतःस्रावी ग्रंथियां या ये सभी। दोस्तों बात हो रही है कि शारीरिक विकास के पक्ष में, शारीरिक विकास के पक्ष में ये चाहे स्नायु मंडल हो, चाहे तंत्रिका तंत्र हो, चाहे अंतःस्रावी जो अंतःस्रावी स्रावी ग्रंथियां हैं, ये सभी है जो शामिल होती है। चार नंबर ऑप्शन ये सभी आपका यहां पे सही रहेगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्न में से कौन सा कार्य अंतःस्रावी ग्रंथियों का नहीं है? अंतःस्रावी ग्रंथियों का कौन सा कार्य नहीं है इनमें से दोस्तों? तो सही आंसर बताता जाता हूं जिससे समय आपका खराब ना हो, कम समय में आपको क्वेश्चन अधिक से अधिक मिलते रहे दोस्तों। यहां पे रहेगा आपका ऑप्शन नंबर चार सही दोस्तों। ये अंतःस्रावी जो ग्रंथियां होती है उसका कार्य नहीं है। नैतिक और चारित्रिक आचरण को प्रभावित करना किसका कार्य नहीं है दोस्तों? ये अंतःस्रावी ग्रंथियों का ये कार्य नहीं है दोस्तों। बाकी यहां पे हम देखें कि व्यक्ति में रासायनिक संतुलन बनाए रखना, अभिवृद्धि व स्वास्थ्य को नियंत्रित करना, भावात्मक व संतुलन, भावात्मक संतुलन को प्रभावित करना, ये सभी अंतःस्रावी ग्रंथियों के कार्य होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं, इनमें से कौन सी है अंतःस्रावी ग्रंथियां दोस्तों? देखते हैं आपके एड्रिनल ग्रंथि, पीयूष ग्रंथि और थायराइड ग्रंथि, तीनों ही ग्रंथियां हैं दोस्तों अंतःस्रावी ग्रंथियां। चार नंबर ऑप्शन उक्त सभी आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक विकास का मूल्यांकन किसके माध्यम से किया जाता है? जो शारीरिक विकास होता है उसका मूल्यांकन किसके माध्यम से किया जाता है दोस्तों? कार्य क्षमता के आधार पर। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये और बहुत बार आया हुआ क्वेश्चन है दोस्तों ये। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पांच है दोस्तों आपका, जब छोटे बच्चे के गालों को छुआ जाता है तो बालक हंसने के लिए अपना मुंह खोल देता है, कहलाता है। छोटा बालक है, उसके गालों को जैसे ही आप हाथ से छुएंगे तो बालक है वो हंसने के लिए अपना मुंह खोलेगा। ये क्या है दोस्तों? ये रूटिंग है दोस्तों। ऑप्शन एक है जो आपका यहां पे सही रहेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं।
छोटे बच्चे के सामने कोई भी वस्तु या खिलौना रखा जाता है तो बालक हाथ पैर के माध्यम से उसे पकड़ने की कोशिश करता है, यह क्या कहलाता है? छोटा बच्चा अगर आपके घर में है तो आप उसके सामने कोई खिलौना रखोगे तो वो हाथों और पैरों से दोनों से उसको पकड़ने का प्रयास करेगा दोस्तों। ये क्या कहलाता है दोस्तों? ये कहलाता है मोरो दोस्तों, और इसी को मोरो एज कहा जाता है, मोरो अवस्था कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। जब छोटे बच्चे के पैर को तलवे को छुआ जाता है तो बालक अपने हाथ पैर की अंगुलियों को मोड़ना शुरू कर देता है, उसे कहा जाता है। छोटा बच्चा है और पैर का जो तलवा होता है उसको आप छुओगे तो जो बालक होता है वो अपने हाथ और पैर की जो अंगुलियां हैं उनको मोड़ना शुरू कर देता है। इसको क्या कहा जाता है दोस्तों? इसको कहा जाता है दोस्तों बोबिंसी। ऑप्शन नंबर दो आपका यहां पे सही रहेगा, बोबिंस्की इसको कहा जाता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। बच्चों की शारीरिक वृद्धि की दर अधिक होती है। शारीरिक वृद्धि की दर है वो कब अधिक होती है? ये होती है दोस्तों पूर्व बचपन से उत्तर बचपन की बजाय, पूर्व बचपन में उत्तर ब-, जो बचपन होता है उसकी बजाय, यानी जैसे पूर्व बचपन यानी बचपन की शुरुआत में अधिक होती है, जैसे ही बचपन का खत्म होना रहता है उस समय ये धीमी हो जाती है। याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये दोस्तों, दो एग्जामों के अंदर पूछा भी जा चुका है लास्ट सालों में। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्न में से कौन सी वृद्धि एवं विकास का प्रथम चरण है? वृद्धि एवं विकास का प्रथम चरण इनमें से कौन सा है दोस्तों? शारीरिक विकास। एक नंबर ऑप्शन है जो आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गामक विकास से हमारा तात्पर्य मांसपेशियों के विकास तथा पैरों के उचित प्रयोग से है। तो यहां पे सही ऑप्शन रहेगा, समझिए क्वेश्चन को, गामक विकास से हमारा तात्पर्य मांसपेशियों के विकास तथा पैरों के उचित प्रयोग से शक्ति और गति से है दोस्तों। ऑप्शन नंबर चार है जो यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। थकावट और बीमारी जैसे कारक मुख्य रूप से किसको प्रभावित करते हैं? जो थकावट और बीमारी जैसे कारक होते हैं ये किसको प्रभावित करते हैं दोस्तों? ये करते हैं बच्चे के जो शारीरिक विकास है उसको प्रभावित। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, सीधा आता है इसमें थकावट, थकावट कारक से बच्चे का प्रभावित होता है संवेगात्मक, शारीरिक, मानसिक, आत्मविश्वास। तो याद रखना है शारीरिक विकास प्रभावित होता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। किस अवस्था में शरीर में हड्डियों की संख्या कम हो जाती है? कौन सी अवस्था है जिसमें शरीर के अंदर जो हड्डियों की संख्या है वो कम हो जाती है? जन्म के समय हड्डियों की संख्या में वृद्धि होती रहती है, लेकिन जो किशोरावस्था होती है दोस्तों इसके अंदर जो हड्डियों की संख्या है उसमें कमी होकर दो सौ छह है वो रह जाती है दोस्तों। अस्थायी दांतों की संख्या होती है, अस्थायी दांतों की संख्या कितनी होती है?
स्थायी धातु की संख्या तो आप सभी को पता है, अस्थायी धातु की संख्या कितनी होती है? 20 होती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये दोनों ही दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। किशोरावस्था में 16 वर्ष की आयु में मांसपेशियों का वजन शरीर के कुल वजन का लगभग कितना प्रतिशत हिस्सा हो जाता है? 16 वर्ष की हम बात कर रहे हैं, 16 वर्ष का जो बच्चा होता है उसकी हम बात कर रहे हैं बालक की, वहां पर जो उसके मांसपेशियों का वजन है वो शरीर का कुल वजन है उसका कितना प्रतिशत होता है दोस्तों? 44% हो जाता है। दो नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। भ्रूणावस्था में हड्डियों की संख्या होती है, आ गया ना दोस्तों, पहले मैंने नहीं बताया लेकिन आप बता देते हैं। भ्रूणावस्था के अंदर, भ्रूण अवस्था के अंदर हड्डियों की जो संख्या होती है वो 306 होती है दोस्तों, और सबसे ज्यादा यही क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। किस आयु में बालक का वजन अपने जन्म के वजन का लगभग तीन गुना हो जाता है? जन्म का अगर वजन एक केजी है तो तीन गुना यानी तीन गुना यानी तीन केजी वजन उसका किस अवस्था में हो जाएगा दोस्तों? इस क्वेश्चन का यह मतलब है। तो जब वह एक वर्ष का हो जाएगा, अगर जन्म के समय तीन किलो का बालक है तो एक वर्ष के बाद वो कितने का हो जाएगा? नौ किलो का हो जाएगा दोस्तों। ऑप्शन नंबर एक आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। बालक का कौन सा विकास अध्यापक और विद्यालय द्वारा सबसे कम प्रभावित होता है? बालक का कौन सा विकास है जो अध्यापक हो या विद्यालय हो इनसे सबसे कम प्रभावित होता है? अगर हम बात करें मानसिक विकास की तो अध्यापक हो और विद्यालय दोनों से प्रभावित होता है। संवेगात्मक विकास प्रभावित होता है। सामाजिक विकास जो विद्यालय और अध्यापक से भी प्रभावित होता है, लेकिन शारीरिक विकास में अध्यापक और विद्यालय की कोई भूमिका नहीं होती है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नवजात शिशु में मांसपेशियों का वजन शरीर के कुल वजन का लगभग कितना प्रतिशत होता है दोस्तों? हमने देखी थी जो मांसपेशियों का वजन है किशोरावस्था के अंदर 16 वर्ष की आयु में आते हैं बालक, उस समय 44% हो जाती है मांसपेशी हमारे कुल शरीर के वजन का। यहां पे बात हो रही है नवजात शिशु की। नवजात शिशु में जो मांसपेशियों का वजन होता है वो लग जो कुल शरीर का वजन है उसका 23% होता है दोस्तों। चार नंबर ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। बच्चे के उचित बच्चे के उचित विकास को सुनिश्चित करने के लिए उसका स्वस्थ शारीरिक विकास एवं महत्वपूर्ण आवश्यकता है। यह कथन, ऑप्शन देखिए दोस्तों, यह कथन है तो ऑप्शन देखते हैं दोस्तों यहां पे सही कौन सा होता है हम देखेंगे। सही ऑप्शन देख लेते हैं सीधा ही तो हमारे सही रहेगा। सही है क्योंकि शारीरिक विकास विकास के अन्य पक्षों के साथ अंतर संबंधित है। ऊपर क्या लिखा गया था क्वेश्चन में कि बच्चे के उचित विकास को सुनिश्चित करने के लिए उसका स्वस्थ शारीरिक विकास एवं महत्वपूर्ण है।
या महत्वपूर्ण आवश्यकता है। यह है सही है, क्योंकि शारीरिक विकास है उसका जो विकास के अन्य पक्ष होते हैं उनके साथ संबंध होता है, अंतर संबंधित होते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। 12 से 14 वर्ष की आयु के बीच की अपेक्षा की लंबाई एवं मांसपेशियों में तेजी से वृद्धि होती है एवं 14 से 18 वर्ष की आयु के बीच की अपेक्षा की लंबाई एवं मांसपेशियों में तेजी से बढ़ती है। अभी तक समझ में ही नहीं आया होगा बहुत सारे मित्रों को। तो यहां पे दोस्तों मैं बताता हूं, 12 से 14 वर्ष की आयु के बीच लड़कों लड़कों की अपेक्षा लड़कियों की लंबाई एवं मांसपेशियों में तेजी की वृद्धि होती है। तो पहले क्या आएगा? लड़कों, और फिर क्या आएगा? लड़कियों, लड़कियों। आ गया मित्रों। आगे हम बात करते हैं लड़कों एवं लड़कियों। आ गया यहाँ पे दूसरा ऑप्शन है जिसमें एवं 14 से 18 वर्ष की आयु के बीच यहां पे लड़कियों की अपेक्षा, लड़कियों की अपेक्षा लड़कों की लंबाई एवं मांसपेशियां तेजी से बढ़ती है। दो नंबर ऑप्शन है जो आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। 21 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, बाल विकास के अध्ययन में निम्नलिखित में से किन बातों को शामिल किया जाता है? जो बाल विकास का अध्ययन है उसमें किन किन को शामिल किया जाता है दोस्तों? चलते हैं ऑप्शनों की ओर, ऑप्शन देखते हैं। आयु के साथ होने वाले परिवर्तनों को क्या स्वरूप होता है? जो आयु के साथ होने वाले परिवर्तन है उनका क्या स्वरूप होता है? बाल विकास के अध्ययन में इनमें से किनको शामिल किया जाता है? ये क्वेश्चन है हमारा। पहला ऑप्शन है कि आयु के साथ होने वाले परिवर्तनों का क्या स्वरूप होता है। दूसरा ऑप्शन है बालक में होने वाले परिवर्तनों, बालक में होने वाले परिवर्तनों का विशेष आयु के साथ क्या संबंध होता है। और तीसरा ऑप्शन है बालकों में पाई जाने वाली व्यक्तिगत विभिन्नताओं के लिए किस प्रकार के आनुवांशिक एवं परिवेश जन्य प्रभाव उत्तरदायी होते हैं। ये तीनों ही दोस्तों बाल विकास के अध्ययन से संबंधित है। तो यहां पे आपका ऑप्शन है जो रहेगा चार नंबर, ये सभी सही रहेगा दोस्तों। दोस्तों ये हमने देखे शारीरिक विकास से रिलेटेड जो गत तीन या चार सालों में एग्जामों के अंदर क्वेश्चन है वो पूछे गए। अब चलते हैं मानसिक विकास की ओर, देखते हैं मानसिक विकास से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है दोस्तों। अभी तक जिन साथियों ने लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से काम कर लें दोस्तों। ये पहला क्वेश्चन, संवेदना ज्ञान की प्रथम पीढ़ी है, इस कथन को किस विकास के साथ जोड़ा जाता है? संवेदना ज्ञान की प्रथम पीढ़ी है, तो यहां पर बात हो रही है मानसिक विकास की दोस्तों। एक नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दो है आपका, जीवन का प्रथम और सुखद अनुभव किसे माना जाता है? जीवन का प्रथम और सुखद अनुभव संवेदना को माना जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। संघनन का सिद्धांत किसकी व्याख्या करता है? जो संघनन का सिद्धांत है वो स्मृति की व्याख्या करता है। यह भी क्वेश्चन है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, आया हुआ है दो तीन बार एग्जामों के अंदर दोस्तों। नेक्स्ट में चलते हैं। स्मृति में शामिल है, स्मृति के अंदर क्या क्या शामिल है देखते हैं। पहचान शामिल है, पुनः स्मरण है जो स्मृति के अंदर शामिल है, धारणा शामिल है, धारणा नहीं है धारणा है यहां पे, तो यहां पे तीनों शामिल है, मतलब चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा, उपरोक्त सभी। स्मृति सीखी हुई वस्तु का सीधा उपयोग है, यह कथन किसका है? स्मृति सीखी हुई वस्तु का सीधा उपयोग है, यह कथन किसका है? वुडवर्थ का है। एक नंबर ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। किसी दूसरी वस्तु की अपेक्षा एक ही वस्तु पर चेतना का केंद्रीकरण अवधान है, यह कथन किसका है? इंपॉर्टेंट कथन है दोस्तों ये। किसी दूसरी वस्तु की अपेक्षा एक ही वस्तु पर चेतना का केंद्रीकरण अवधान है, यह जे एस रॉय का कथन है दोस्तों। दो नंबर ऑप्शन है जो आपका यहां पे सही रहेगा। अवधान के आंतरिक निर्धारक तत्व हैं, अवधान के जो आंतरिक निर्धारक तत्व हैं वो कौन कौन से हैं देखते हैं। रुचि है दोस्तों, अभिवृत्ति भी है और लक्ष्य भी है। तो चार नंबर ऑप्शन ये सभी है जो अवधान के आंतरिक निर्धारक तत्व होते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। तर्क, जिज्ञासा तथा निरीक्षण शक्ति विकास होता है। तर्क का, जिज्ञासा का और निरीक्षण शक्ति है, इनका विकास होता है। कब होता है? ग्यारह वर्ष की आयु के अंदर। तीन नंबर ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। अवधारणाओं का विकास मुख्य रूप से का हिस्सा है? अवधारणाओं का विकास, अवधारणाओं का विकास मुख्य रूप से मानसिक विकास का हिस्सा होता है दोस्तों। एक नंबर ऑप्शन है जो आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा विकास छोटे बच्चों में मानसिक एवं संज्ञानात्मक विकास में सर्वाधिक मददगार होता है? कौन सा है जो विकास का है जो छोटे बच्चों में मानसिक एवं संज्ञानात्मक विकास में सर्वाधिक मददगार होता है दोस्तों? यह होता है आपका शारीरिक विकास दोस्तों। छोटे बच्चों की बात हो रही है, छोटे बच्चों के अंदर शारीरिक विकास है तो उनका मानसिक और संज्ञानात्मक विकास है उसमें मददगार रहेगा ये। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। सभी बच्चों की स्वतंत्र खेलों, अनौपचारिक व औपचारिक खेलों, योग और खेल की गतिविधियों में सहभागिता क्यों आवश्यक है?
मतलब कि सभी बच्चों को खेलना क्यों आवश्यक है? शारीरिक विकास होता है इससे, इससे मानसिक विकास होता है और इससे सामाजिक विकास होता है। तीनों विकास होते हैं दोस्तों इससे। उपरोक्त सभी आपका सही रहेगा। खेलोगे तो शारीरिक विकास होगा, खेलोगे तो मानसिक विकास होगा, खेलोगे तो सामाजिक विकास होगा, क्योंकि अकेले नहीं खेलते हो, समूह में आप खेलते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। बाल विकास के विभिन्न आयाम एवं इनके adhigam के संबंध में संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? बाल विकास के जो आयाम है उनके बारे में यहां पे कौन सा जो कथन है दोस्तों वो असत्य है, आपको बताना है। देखते हैं, विकास के विभिन्न आयामों का आपस में घनिष्ठ संबंध है एवं ये adhigam को प्रभावित करते हैं। सही बात है ये दोस्तों, असत्य नहीं, ये सत्य है दोस्तों। बालकों का विकास एवं adhigam एक निरंतर प्रक्रिया है। विकास हो या adhigam हो, एक निरंतर प्रक्रिया होती है दोस्तों। नेक्स्ट है, शारीरिक विकास विशेषकर छोटे बच्चों में मानसिक व संज्ञानात्मक विकास में मददगार होता है, जो अभी हमने क्वेश्चन देखा था दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 10। तो ये भी क्या है आपका सही है। तो यहां पे जो तीन कथन है तीनों के तीनों आपके क्या है, सही है। उपरोक्त में से कोई नहीं जो असत्य हो यहां पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। आपकी कक्षा में एक छात्र राजू शारीरिक विकास की दृष्टि से काफी पिछड़ा हुआ है। आपको विकास के निम्नलिखित में से किस आयाम में राजू के पिछड़ने की चिंता हो सकती है? राजू है जो शारीरिक विकास की दृष्टि से बहुत ही पिछड़ा हुआ है, शारीरिक विकास उसका बहुत कम हुआ है, तो किस आयाम में राजू के पिछड़ने की चिंता आपको होगी? संवेगात्मक विकास, बौद्धिक विकास, सामाजिक विकास। तो दोस्तों तीनों ही होगी यहाँ पे। संवेगात्मक विकास की चिंता होगी, बौद्धिक विकास की भी चिंता होगी, सामाजिक विकास की भी चिंता होगी। तो यहाँ पे सही ऑप्शन रहेगा 4 नंबर, यह सभी दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 है, शिक्षक का विकासात्मक परिप्रेक्ष्य शिक्षकों से यह मांग करता है कि वे क्या मांग करता है कि वह विकासात्मक कारकों के ज्ञान के अनुसार अनुदेशन युक्तियों का अनुकूलन करे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये, और बहुत बार exams में आया है और हर बार सभी छात्र इसको गलत भी करके आ रहे हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, ध्यान से पढ़े, बड़ा क्वेश्चन है। एक अध्यापक या अध्यापिका ने पाया कि एक विद्यार्थी वर्ग में कठिनाई अनुभव कर रहा है। उसने अनुमान लगाया कि वह हीरे का चित्र बनाने में कठिनाई अनुभव करेगा। उसने निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर आधारित होकर यह अनुमान लगाया है दोस्तों? किस सिद्धांत पर आधारित होकर लगाया है? तो आपका सही रहेगा यहां पे विकास एक व्यवस्थित क्रम में होने वाली प्रवृत्ति से संबंध है। इससे पता चल जाता है कि इसको किसमें कमजोरी रहेगी दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 16।
मानव बुद्धि एवं विकास की समझ शिक्षक को योग्य बनाती है। किसमें योग्य बनाती है? मानव बुद्धि एवं विकास की जो समझ है दोस्तों, वो शिक्षक को विविध शिक्षार्थियों के शिक्षण के बारे में स्पष्टता को योग्य बनाती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, गत तीन या चार साल में बहुत एग्जामों में ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। संकल्पनाओं की व्यवस्थित प्रस्तुति विकास के निम्नलिखित में से किन सिद्धांतों के साथ संबंधित हो सकती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। विकास सापेक्ष रूप से क्रमिक होता है। ऑप्शन नंबर आपका दो यहां पे सही रहेगा। और चलते हैं दोस्तों अंतिम क्वेश्चन की ओर। मनोविज्ञान शिक्षा के क्षेत्र में सहायता देता है तथा बताता है कि शिक्षा के उद्देश्यों की पूर्ति कहां तक संभव है। तीन नंबर ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। तो एक बार सभी मित्र कमेंट करके बताइए कि शारीरिक और मानसिक विकास से संबंधित ये क्वेश्चन आपको कैसे लगे दोस्तों। लगभग 40 क्वेश्चन थे जो गत तीन या चार सालों के अंदर बार बार एग्जामों के अंदर रिपीट हुए थे, वही क्वेश्चन इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं। वीडियो को लाइक, अपने मित्रों के पास शेयर और जो नए साथी है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।